आज की सेलेचर में हम लोग थे यह प्रियों का मोस्ट इंपोर्टन को सॉल्ब करने वाले हैं तो अभी तक हमारा चाहरा को सब्सक्राइब नहीं कि यह तो सब्सक्राइब कर ले और बेल एकन को दबादे हां आपके दोस्तों को साथ सेयर करना नहीं भूलेगा चलिए सेलेच इसके लिए आपको टेंशन लेने के जरूरत नहीं है और यह बोल रहा है किक्यों आएक इसका जो आईगा मेलगी मेली मतलब रहें आँ तो उसको हम लोग चейक कर लेंगए उसके इसी में एक और question add किया हुआ है solve the equation एक equation दिया हुआ इसको solve करके आपको AP में root निकालना है अब इसी question को दो part में आपको exam में decide कर सकता है divide कर सकता है या long question में पूछेगा तो दोनों एक साथ भी पूछ सकता है इसके लिए आपको यह उपर वाली इस standard equation है इसे भी नहीं मिलेगा इसमें कोई change नहीं होगा plus minus सब सेम रहेगा तो आपको रटना चाहोगा तो रट सकते हो इतना बात हो के अब ध्यान रखेंगे उसके पाद इस question को हम लोग solve करते हैं आगे तो सबसे पहले हम लोग इसका given equation जो हमारा दे रखा है न उसको लिख लेते हैं x q minus p x square plus q x minus r is equal to 0 अब यहाँ पर हम लोग लेट कर लेंगे नाओ लेट दी रूट्स आफ गीवें एक्वेशन गीवें एक्वेशन इस हम लोग रूट मान लेते हैं इसके बाद इसके समेशन करेंगे तो समेशन कीजेगा तो a minus d plus a plus a plus d is equal to minus a1 और a note इतना आ जाएगा उसके बाद इसको आगे solve करो कि यह तह आपका आएगा a minus d plus a plus a plus d is equal to अब देखो यहां पर क्या है आपका a1 में क्या माइनस p है तो प्लस हो जाएगा यह नोट में 1 है तो केवल हमारा only for p p by 1 आ जाएगा पी बाई वान आएगा वो यह d से d cancel होगा तो 3 a is equal to p आ जाएगा यानि a वराबर p y 3 आ या अब यह हो गया अब एक काम को रहे चाहो तो इसके एक्वेशन फॉस्ट मालो मुझे कंडिशन इस दो बताना है थे आपकर करेंगे पुट the value of a in equation first in equation first में हम लोगे इसको पुट कर देंगे और पुट कीजिएगा तो यहाँ पी देखे यहाँ पर क्या आएगा पी बाई थ्री है यहाँ पर आएगा पी क्यू यह अच्छे लिए लिग देते हैं थाकि आपको इस सुना हो पी बाई थ्री का हॉल पावर क्यू और यहां पर माइनस है तो माइनस डी लिखेंगे और यहाँ पर क्या पी एस्क्वाइर यह है और और यह के बाद यहां पर आजाएगा map optimize क्या आजाएगा और यहां पर प्लस क्या आजाएगा पी क्युआ जαगा बाइट शाल जगा इतना जाल अब इसको सवह को ल d वीर मिंगें आब यहां पे 27 आजागा यहां पे three है नहीं पर 9 आ जागा नाइन पीक्यू आ जागा और यहां पर आजगा 27 आरा जागा राइट यह इवाल टूज इतना जागा जब इसको तो आजागा यह जी हो जागा यहां से में समय धास पिक्यू आ और प्लस 9PQ हो जाएगा और माइनस 27R आजागा इकल टू जीरो अब यह माइनस यहाँ पर आपको आजागा इकवल टू जीरो आजागा इतना हो जागा और उसके बाद यहीं आपका कंडिशन से अब लिक देंगे हैंस रिक्वाइड रिक्वाइड कंडिशन यही हमारा कंडिशन रिक्वाइड था जो मुझे निकालना था अब यहां पर तो एक आपका एंसर यहां पर आ जाता है अब यहाँ पर एक equation जो दिया हुआ था उसे solve करना है तो उसे solve करने के लिए तो यहाँ से again again यहाँ पर लिखेंगे again जो equation आपका दे रखा था क्या दे रखा था x q माइनस 12 x square और यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर दे रखा था सबसे बह से पहले देह से एगान लेट करना होगा तो लेट pop I will crush on a secret application is Austral all around in का माननेंगेalin माइनस ी ओर it or a आपसी वानें तो माननें इतना मानें फिर से हम शमिशन करेंगे फिर उसकी तरह यहाँ पर लिखेंगे A minus D plus A plus A plus D is equal to minus A1 by A note जैसा कि मालूम है पहला minus, फिर plus, फिर minus, फिर plus ऐसा चलता है sequence बनाता है, इसको N तक भी लिखा जाता है अब देखो A note की जगह पे हैंपे क्या है A1 की जगह पे क्या 12 है minus तो plus आजाएगा A1 की जगह क्या 1 है तो 1 हो जाएगा और यहाँ पे आप इसको करोगे तो A minus D plus A plus A plus D यहाँ पाजाएगा 12 by 1 यह D से D आपका cancel out हो जाएगा तो इतना अपनोड़ान कीजिए फिर आगा solve करते है चले इस कोसम को हम लोग आगा solve करते हैं तो हम लोग कहां तक आ चुके हैं? यहां तक आ चुके हैं और यानि A बराबर आपका आगया 4 अब उझे D लाना होगा तो D लाने के लिए क्लिए क्या करेंगे? सभी को आप आपस में multiply करेंगे तो A minus D और A और A plus D करेंगे minus A minus D आ जाएगा लास्ट वाला क्यों लास्ट ट्रम डाइरेक हम multiply लेगा लास्टर में चल जाएगा तो यहां पर आजाएगा minus D Y A not आप इसको जेखो यह आजाएगा A square minus D A square और आजाएगा A is equal to minus D आपका क्या है? minus 28 है तो पलस होगा minus 28 है तो आपका plus आजाएगा तो यहां जाएगा 28 और A note के जाएगा यहां पर कुछ नहीं है 1 है AQ के साथ तो यहां पर आजाएगा 1 क्योंकि हम लोग मैं higher power देखते हैं उसका जो coefficient होता वही A note होता है तो चैनल अब यहां पर A की value क्या 4 है तो यहां पर चार्ट चॉक 16 minus D A square और यहां पर 4 आजाएगा और यहां पर 28 आजाएगा जब इससे आप केंसिल आउट करोगे ना इससे केंसिल आउट करोगे तो हम तो डारेक्ट करते साच्छों पठाइस आजाएगा तो यहां पर आजाएगा 16 और D A square is equal to 7 इसको उदर भेजोगे तो D A square is equal to आजाएगा 7 16 अब इधर हम करना स्टार्ट करते हैं देखो यह जगा माइनस D A square is equal to क्या आजाएगा आपर 9 माइनस माइनस केंसिल होगा तो यह जगा नाइन और यह जगा प्लस माइनस अंडरूप 9 यानि D वराबर प्लस माइनस यहां पर 3 आ गया अब प्रिविएस लेक्चर में आपको हम बताए थे कि आपका यह प्लस माइनस है तो इसको जरूरी नहीं है कि कंडिशन बनाके माइनस को अलग स्वालप करो वह प्लस वाले को अलग डालके स्वालप करो ओनली फोर पॉजेटिव आब के चल दीजिए उसको स्वालप कर देजिए आपका कोशन कंपलीट हो जाता है आगे कुछ दिमाग लगाने की जुरूरत नहीं माक्स नहीं कड़ेगा फिडवी अगर आपको दिख्षा है अंतरातमाओं से कि अब नहीं हम दोनों कंडिशन में कोशन करेंगे तो कि एक्वेशन एज क्या है हमारा ए माइनस टी था ना ए था और ए प्लस डी था अब देखो ए बराबर अपका फोर आया है तो यहां आपको डाल देते हैं कि फोर और प्लस लेकर चल रहे हैं तो है माइनस 3 आ जाएगा फोर आ जाएगा और यहां पर फोर है ठीजेगा तो यही आपका रूट सा गया ओके तो अई-अप यह एक्जाम हो रहा था इसमें पूचा गया था नहीं तो या दोन आपको प्रॉसन में 22 Pa और इस पश्रेकर साबकैया में में पूच्छा जा सकता है या अलग-अलग पुछ सकता यह जो इक्वेशंस आपको हैं यह सेव होता है तो इतने यह यह मेथड से आपको भुमार फिरा कर सॉल्प किया हुआ है कि आपको कोई इसु नहीं होगा कोई दिक्कत नहीं होगा आपको फिडवेक दिजिएगा कि सही में वाकिव में आपको एक वार में 100 समझ में आ गया है और याद हो गया है तब कमेंट करके हमाँ जरूर बताइएगा तो चलिए हम लव यह ओल